हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। तो आप लोगों का स्वागत है मेरे चैनल वंदना वत्स पर। तो फ्रेंड्स, जो आज का टॉपिक है वो है मेरी स्किन को लेकर के। जैसी स्किन अब आपको दिख रही है, सीरियसली मेरी स्किन बिल्कुल भी ऐसी नहीं थी। मेरी स्किन पर इतने ज़्यादा ब्लैकमिशेस थे, बहुत ज़्यादा पिंपल्स थे, उनके निशान थे, इवन छोटे छोटे दाने, इतने ज़्यादा पूरा फेस भरा हुआ था। कॉन्फिडेंस लेवल बिल्कुल गिर चुका था। अपने आप को भी शीशे में देखना, सेल्फी लेना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था। इवन कोई भी सामने से बोल देता था कि तुम्हारे फेस पर बहुत ज़्यादा निशान है, पिंपल्स हैं, तो बहुत ज़्यादा फेस करना पड़ता था ये सब। तो उसके बाद मैंने काफ़ी चीज़ें ट्राई की, like cure skin, skin craft, इनसे कुछ भी असर नहीं हुआ। इन्हें आप प्लीज़ कभी भी लाइफ में ट्राई मत करना। मैं इन पे बहुत पैसे बर्बाद कर चुकी हूँ। मैंने डॉक्टर को भी कंसल्ट किया, कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। और सबसे बड़ी बात, आप कोई भी दवाई वगैरह लोगे, इतने आप लोगे इतने ही वो असर करेगी, उसके बाद वो अपना असर ख़त्म कर देगी और फिर से ये स्टार्ट हो जाएंगे। तो आपको इसे नेचुरल तरीके से ही स्टार्ट करना होगा। नेचुरल आपके जो, पहले तो ब्लड को साफ़ करना होगा। सबसे बड़ी बात है कि मुझे ये अंदर से ही कमी है। मेरे को ये फोर्टीन फिफ्टीन की एज से स्टार्ट हो गए थे निकलने और उसके बाद ये कंटिन्यूअस मुझे निकलते ही रहे। ये नहीं है कि एक टीनेज पे ही मुझे रहे, मुझे बेबीज़ होने के बाद भी अब भी मुझे ये होते हैं। तो ये आपको अंदर से ही अपने आप को साफ़ करना होगा। मैंने साफ़ी वगैरह भी वो काफ़ी पी, लेकिन मुझे कुछ भी असर नहीं हुआ। तो आप मेकअप से भी इन्हें हाइड नहीं कर सकते, थोड़ी देर बाद ही अपने आप ही उभर जाते हैं। तो आपको इन्हें ना नेचुरल तरीके से ही अपने फेस को, अपने पिंपल्स को, इनको रोकना होगा फेस पे निकलने से। और जितने भी ये मार्क्स वगैरह हैं ये भी नेचुरली तरीके से ही हटाने होंगे। तो मैं आपको इनकी रेमेडीज़ वगैरह और मैंने क्या लगाया, कौन सा मैं आ, मतलब फेस वॉश वगैरह यूज़ करती हूँ, मैं आपको सारी चीज़ें बता देती हूँ। और मैं अपने आप को पहले की पिक्स भी डाल दूँगी, जो कि मैं दिखाना <laughs> नहीं चाहती, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को डाल दूँगी, आप लोगों के लिए डाल दूँगी। बहुत ही बेकार फेस हो गया था और मैं भी रिसेंटली का भी डाल दूँगी विदाउट एनी मेकअप। और अब मैं आपको बता देती हूँ सारे तरीके आप किस तरह से अपना फेस बिल्कुल साफ़ कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मैं आप लोगों को बताती हूँ क्या क्या चीज़ें मैंने अपने फेस के लिए तैयार की हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं दिखा देती हूँ मैं कौन कौन से फेस पैक्स वगैरह लगाती हूँ जिससे कि मेरी स्किन क्लियर हुई थी जिनसे। तो सबसे पहले मैंने इसके बारे में सुना था, ये काओलिन क्ले है, ये आपको ऑनलाइन मिल जाएगा, अमेज़ोन पे भी, फ्लिपकार्ट पे भी, हर जगह। तो ये हर्बेटॉनिक कंपनी का है। सबसे पहले मैंने इसी के बारे में ही सुना था और इसके मैं तीन या चार इस तरह के कंटेनर यूज़ कर चुकी हूँ और ये भी बिल्कुल ख़त्म होने पर ही आ रहा है। तो ये मार्केट में भी मिल जाता है, लेकिन आप इसे ऑनलाइन भी ले सकते हो। इसे लगाना इतना ईजी है, आप इसे दूध के साथ भी मिक्स कर सकते हैं और हनी के साथ भी मिक्स कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बता दूँ, आप किसी भी क्ले को अगर अपने फेस पर लगाते हैं तो प्लीज़ उसके लिए आप स्टील का बर्तन ना लेकर के आप कप वगैरह या कोई बाउल वगैरह ही लीजिए। इसके जब भी आपको इसके इफ़ेक्ट वगैरह दिखाई देंगे तो यह काउलिन क्ले सबसे पहले मैंने इसी को ही इस्तेमाल करना स्टार्ट किया था। इससे मुझे बहुत असर हुआ और इससे मेरे स्किन टोन में भी काफ़ी फ़र्क पड़ा। और उसके अलावा मैं वीक, इसे मैं वीक में दो बार लगाती हूँ। उसके अलावा मैं हर्बेटॉनिक कंपनी का ही ये चारकोल पाउडर लगाती हूँ। ये हमेशा आप नहाने से पहले लगाएँ, वरना इसका जो ब्लैक कलर है वो आपके कपड़े वगैरह पर लग जाता है, तो आप नहाने से पहले ही लगाएँ। इसे भी आप हनी में मिक्स करके ही लगाइए, आपके फेस की गंदगी को खींचता है। ज़्यादातर अगर आपको ज़्यादा बाहर अप डाउन है तो आप ज़रूर इसे यूज़ कीजिए। ये आपके जो छोटे छोटे दाने होते हैं उन्हें तो बिल्कुल ही ख़त्म कर देगा। इसे भी आप हनी में यूज़ कीजिएगा और अपने फेस पर लगाइएगा। और जब तक ये सूख ना जाए नेचुरल तरीके से, पंखे वगैरह में नहीं, अपने जो नेचुरल तरीके से नेचुरल हवा में ये सूख जाए तब आप इसे हटाइएगा। ये भी बहुत असरदायक है, लेकिन ये नहीं है कि आपका रिज़ल्ट एक दो हफ्ते में आ जाएगा, टाइम लगेगा, दो तीन महीने, तीन चार महीने टाइम लगेगा, ये तभी आपको इफ़ेक्ट दिखाने स्टार्ट करेंगे। उसके अलावा मैं सबसे ज़्यादा मैं ये लगाती हूँ, एक दिन छोड़ के एक दिन या फिर डेली भी लगा लेती हूँ। ऑरेंज पील पाउडर, ये भी हर्बेटॉनिक कंपनी का ही है, इसे मैं लगाती हूँ। ये तो मैं मतलब ये तो लगाना ही चाहिए, इसमें विटामिन सी होता है, विटामिन सी हमारी स्किन के लिए इतना अच्छा होता है, पिंपल रिंकल सब चीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। तो इसे तो मैं डेली भी लगा लेती हूँ, इसे भी मैं हनी में ही मिक्स करती हूँ। और हनी अगर बाई चांस हनी नहीं है मेरे पास तो मैं इसे वैसे भी नॉर्मल वाटर में भी डाल करके लगा लेती हूँ इसका पैक रात को सोने से पहले हमेशा। ये स्किन को टाइट भी करता है, ग्लो भी देता है, तो ये भी काफ़ी अच्छा है। ये हर्बेटॉनिक का ही है, ये भी आप इसे भी लगा सकते हैं। और उसके अलावा ये सैंडलवुड पाउडर है, इसे मैं थोड़ा कम लगाती हूँ, इसे मैं मुल्तानी मिट्टी के साथ मिक्स कर कर ही हफ्ते में एक बार ही लगाती हूँ। ये भी काफ़ी अच्छा है, लेकिन इन पैक्स ने ही मेरे फेस को बिल्कुल साफ़ किया है फ्रेंड्स, सच बता देती हूँ। इसके अलावा मैं एलोवेरा जेल में भी मैं मिक्स कर लेती हूँ, ये वाला ऑरेंज पील वाला तो मैं एलोवेरा जेल में भी मिक्स करके लगा लेती हूँ। और उसके अलावा मैं अपने फेस पर सुबह नहाने के बाद विटामिन सी सीरम ज़रूर लगाती हूँ, मैं वाओ का यूज़ करती हूँ। आप लोगों की मर्ज़ी, आपको जो भी अच्छा लगे आप वो लगा सकते हैं। उससे स्किन टाइट होती है और ये जो हमारे निशान वगैरह इन्हें तो ख़त्म करने में। उसके अलावा जो इवियोन के कैप्सूल्स आते हैं उन्हें भी आप हनी वगैरह, एलोवेरा जेल इनमें मिक्स करके अपने फेस पर लगा सकते हैं। वो आपके डार्क सर्कल वगैरह को ख़त्म करने में काफ़ी हेल्प करते हैं। तो फ्रेंड्स ये था स्किन रूटीन जो कि आपकी स्किन को इतना ज़्यादा अच्छा कर देगा, बहुत ज़्यादा। मेरी तो इन्होंने लाइफ ही चेंज कर दी। आप खुद देख सकते हैं मेरी पिक्स के पिक्स से कितनी इतनी ख़राब मेरी स्किन थी। तो फ्रेंड्स बने रहिएगा मेरे साथ इसी तरह से मेरे चैनल पर। मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा मेरी वीडियो। और प्लीज़ फ्रेंड्स आगे भी मेरे साथ इसी तरह से बने रहिएगा। Thank you.